नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करें IOCL के बारे में, INDIAN OIL CORPORATION के बारे में, क्या आपको इस शेयर पर निवेश करना चाहिए इस वैल्यूएशन पे और आने वाले टाइम में इस शेयर में आपको क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। और कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, flow statement, income flow statement सारे के सारे पॉजिटिव में गाइस। और कंपनी के आर ओ ई, डेप्ट टू इक्विटी और अर्निंग पर शेयर भी ठीक ठाक है गाइस। सो गाइस, आपको पता है अभी जो कंपनी का स्टॉक स्प्लिट हुआ था उसके बाद आपको इस शेयर में एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिल रहा है गाइस। तो मैंने आपको पहले भी कहा था जब भी किसी कंपनी का स्टॉक स्प्लिट होता था आपको इस शेयर में एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलता है। तो गाइस, अभी जो इसका कैंडलस्टिक पैटर्न भी बना उसमें साफ पता लग रहा है कि कंपनी एक कंसोलिडेशन फेज में जा चुका है कंपनी के शेयर का ट्रेंड। तो अभी आपको गाइस इसमें एक ऐसा एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलेगा। अभी आपको इसमें कोई भी एक तरफा तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन गाइस, कंपनी आपको बहुत अच्छे वैल्यूएशन में मिल रही है, कंपनी की वैल्यूएशन बहुत अच्छी है, आपको स्टॉक बहुत अंडर वैल्यूड प्राइस में अभी मिल रहा है। तो आप इस शेयर में पोजीशंस बना सकते हैं और as a long term point of view से इस शेयर में पोजीशंस बनाने की सोचिए गाइस, क्योंकि आने वाले टाइम में कंपनी ग्रीन पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा बिजनेस करेगी, जिससे कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ रेट और प्रॉफिट जनरेशन में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी और बढ़ावत देखने को मिलेगी। तो मेरी आपको यही राय रहेगी, अगर आप इस शेयर में पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो बेफिक्र होकर इस शेयर में पोजीशन बनाइए गाइस, आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आने वाले टाइम में आपको 140 से 150 के टारगेट अचीव करके देंगे। तो आपको इस शेयर में बस थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, लेकिन ये शेयर आपको आने वाले टाइम में अच्छे खासे रिटर्न बना के देंगे। इस कंपनी की वैल्यूएशन बहुत अच्छी है और इसका ग्रोथ पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। तो गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।